हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे दो स्टॉक के बारे में, यस बैंक और सुजलॉन। दोनों के लिए ही यहाँ पे बहुत बड़ी अपडेट है। यस बैंक में तो आज के दिन करीबन 9% तक की तेज़ी जो है वो देखने को मिली है और काफ़ी टाइम से मैं आपको यही बोल रहा था कि जो यस बैंक है उसमें ऐसा नहीं है कि हर दिन दो तीन दो तीन परसेंट के हिसाब से तेज़ी बनती है। इसमें एक ही दिन या दो दिन अगर आप देखोगे इतनी बड़ी रैली आ जाती है कि जो शेयर प्राइस है वो एक ठीक ठाक से लेवल पर पहुंच जाता है और फिर इसमें धीरे धीरे करके जो गिरावट होती है तो वो उतनी बड़ी गिरावट नहीं होती है। तो इन सारी चीज़ों पर देखने वाले हैं कि कल के दिन क्या सच में आपको फिर से 10-15% की रैली देखने को मिलेगी या फिर कुछ और चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। साथ के साथ सुजलॉन के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आई है, वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो अगर आप पूरा देखोगे आपको सारी चीज़ अच्छे से समझ में आ जाएगी। चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। आज के दिन अगर आप देखोगे तो यस बैंक में 9% तक की रैली देखने को मिली है। जो शेयर आपको पंद्रह रुपए के आसपास ट्रेड करते हुए नजर आ रहा था वो आज के दिन करीबन सोलह रुपये पिचहत्तर पैसे यानी कि लगभग लगभग सत्रह रुपए के आसपास पहुंच गया एक ही दिन के अंदर। करीबन डेढ़ रुपए का मूवमेंट एक दिन के अंदर आपको देखने को मिल गया। चाहे आप यहाँ पे ग्राफ भी देख पा रहे होगे, पूरा का पूरा अप साइड यानी कि अप ट्रेंड में जाते हुए नजर आ रहा है। वहीं अगर आप एक चीज़ और देखते हो तो वो आपको नजर आएगा कि एक महीने में भी 9% के ही रिटर्न्स हैं, यानी कि जो आज मूवमेंट बना है वही मूवमेंट पूरे एक महीने में, अदरवाइज एट पार की ही जो ट्रेडिंग थी पिछले एक महीने से देखने को मिल रही थी। अब मैंने प्रीवियस वीडियो में बहुत सारी चीज़ों के बारे में आपको बताया है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे एग्जैक्टली आपको क्या करना है, क्या टारगेट्स हैं, क्या सच में बाइंग करनी है, सेलिंग करनी है, होल्ड करना है, सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले आप यहाँ पे देखो तो बताया गया है कि जो शेयर है इसमें करीबन करीबन 9% की तेज़ी देखने को मिली। तो क्या आपको यहाँ पे और ज़्यादा क्वांटिटीज़ खरीदनी चाहिए या फिर शेयर अपना बेचकर निकल जाना चाहिए या फिर अभी होल्ड करना चाहिए? तो आप यहाँ पे देखो दो तीन रीज़न बताए गए हैं इस रैली के। सबसे पहले आप देखो बताया गया है कि शेयरों में तेज़ी की वजह क्या है। यस बैंक के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बाद रैली आई है, यानी कि हाल फिलहाल में जो इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न निकल के आया उसकी वजह से ये चीज़ें देखी गई हैं, जिसमें दिखाया गया है कि अगर आप देखोगे 31 मार्च 2023 के लास्ट तक जो टोटल शेयर होल्डर्स हैं वो 50 लाख, 50 लाख से भी ज़्यादा है। जैसी ये न्यूज़ निकल के आई थी मैंने वीडियो के थ्रू आपको बता भी दिया था, लेकिन हाँ उस पर बहुत सारे लोग जो हेटर्स हैं उनका जो बेसिक काम ही यही है, उन्होंने इस चीज़ पर भी बोला था कि इस चीज़ का कोई भी मतलब नहीं बनता और ये फालतू की न्यूज़ है। लेकिन आज यहाँ पर देखो बड़े-बड़े एनालिस्ट भी इसी को इतनी बड़ी रैली का जो है रीज़न बता रहे हैं। शेयर होल्डिंग डेटा के अनुसार 13% म्यूचुअल फंड के अगर आप देखोगे तो 3.32 करोड़ शेयर का यानी करीबन 0.12% हिस्सेदारी नज़र आती है। बैंक के पास अगर आप देखोगे तो 33% जो हिस्सेदारी आपको नज़र आती है। मार्च तिमाही यानी कि मार्च क्वार्टर के एंड तक 13 इंश्योरेंस कंपनी के पास करीबन 4.5% से ज़्यादा का जो शेयर है वो आपको नज़र आता है। दिसंबर 2022 के आंकड़ों के अनुसार बैंक के पास करीबन 48 लाख शेयर होल्डर्स थे। वहीं अगर आप देखोगे तो 31 दिसंबर 2022 तक जीएस बैंक में 26% जो हिस्सेदारी है वो आपको एसबीआई की नज़र आती है, जो कि सबसे बड़े शेयर होल्डर भी नज़र आते हैं। ICICI bank limited, Axis bank, HDFC bank, IDFC first bank, Kotak Mahindra bank, इन सब के पास भी अच्छी खासी जो होल्डिंग है वो अभी भी बनी हुई है। और यहाँ से अगर आप देखोगे तो अभी तक जो है वो इन्होंने अपनी होल्डिंग्स को बेचा नहीं है। फिर अगर आप यहाँ पे देखो एक दूसरी रिपोर्ट भी निकल के आई, उसमें भी कुछ चीज़ों के बारे में डिस्कशन किया गया। यहाँ पे बताया गया कि येस बैंक के शेयर आज ऊपर इस कारण से आए और इसमें भी यही रीज़न बताया गया, जो शेयर होल्डिंग वाली बात निकल के आई है वही यहाँ पे बेसिक रीज़न बताया गया। दूसरे पार्ट में इस रिपोर्ट के बताया गया है कि क्या येस बैंक का शेयर अभी खरीदना चाहिए। तो यहाँ पे आप देखो बताया गया है कि कई ब्रोकरेज कंपनी ने येस बैंक ने अपने शेयर को ले रखा है। लंबे समय की बात करें तो आप यह शेयर खरीद सकते हैं, लेकिन शेयर को केवल आज के आए हुए उछाल के कारण लेना सही नहीं होगा। लंबे समय के लिए कई एक्सपर्ट के अनुसार यह एक अच्छा शेयर हो सकता है, लेकिन आगे का जो लुक रहेगा वो 22 अप्रैल को जो इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आ रहे हैं उसके बाद ही डिसाइड होगा। बहुत ही अच्छी बात लिखी है, बहुत ही एकदम सटीक बात लिखी है कि केवल आज 9% की रैली आ गई तो आज ही आप खरीदने मत बैठ जाना। यहाँ पे बताया गया है जो बेसिक चीज़ें निकल के आएंगी वो यहाँ पे 22 अप्रैल के बाद डिसाइड होंगी। येस बैंक के शेयर होल्ड करें या फिर बेचें, तो एक्सपर्ट कहते हैं कि अगर आप लंबे समय का रुख देखते हैं तो इस शेयर को होल्ड कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको आज के उछाल के आपके टारगेट का लाभ मिल चुका है तो आप शॉर्ट टर्म के लिए एग्जिट कर सकते हैं। बिल्कुल सही ओपिनियन मेरे ख्याल से अभी तक की सबसे सही रिपोर्ट नज़र आ रही है मुझे तो। लॉन्ग टर्म के हिसाब से मैं भी आपको यही बोलता रहता हूं कि लॉन्ग टर्म का विजन है, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, जितने शेयर हो उतने रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है, ना बाइंग करनी है ना सेलिंग करनी है, होल्ड करना है।
लेकिन अगर आप यहाँ पे शॉर्ट टर्म का विजन लेकर चल रहे हो और आपका लॉस कवर हो गया अगर आज की रैली के बाद, तो डेफिनेटली आपको एग्जिट कर देना चाहिए। बार बार अगर आप पोर्टफोलियो देखते हो और लॉस दिखता है और आपको यहाँ पे पैनिक सिचुएशन होती है तो डेफिनेटली एग्जिट कर देना चाहिए। ठीक है, तो ये रिपोर्ट मेरे ख्याल से बहुत ही ज़्यादा सही रिपोर्ट थी। आप अपना ओपिनियन जरूर बताइए, क्या आपको भी ये जो रिपोर्ट है वो अच्छी लगी या फिर नहीं लगी, और इस रिपोर्ट में जो चीज़ें मेंशन करी गई हैं वो मेरे ख्याल से बिल्कुल आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। तो ये तो बात हो गई यहाँ पे येस बैंक के बारे में। अब मैं आपको लेके चलता हूँ कि आखिर जो सुजलॉन है उसमें आज के दिन गिरावट थी और यहाँ पे उसके लिए ना एक बहुत इंपॉर्टेंट update निकल के आई, डायरेक्टली बता देता हूँ। यहाँ पे आप देखो के फिनटेक की तरफ से, जो कि आपको कार्बी नज़र आते हैं, के फिनटेक की तरफ से क्या हुआ है कि इन्होंने बोला है कि K Fintech is providing registry and share transfer services to the Suzlon Energy. यानी कि अब यहाँ पे जो एमओयू है वो साइन हो चुका है सुजलॉन और के फिनटेक के बीच में। अब यहाँ से जितनी भी रजिस्ट्री और शेयर ट्रांसफ़र की चीज़ें होंगी वो के फिनटेक जो है वो अब सुजलॉन को प्रोवाइड कराने वाली है। बाकी पूरी डिटेल आप यहाँ पे देख ही पा रहे होगे। लेकिन अगर हम ओवरऑल इस पर्टिकुलर सेक्टर के बारे में बात करें, बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव सिनेरियो बन रहा है। यहाँ से आउटलुक भी अच्छा ही नज़र आ रहा है। लेकिन अगर आप यहाँ पे पर्टिकुलरली सुजलॉन के बारे में बात करो, मैं हमेशा से ही इस पर बहुत ज़्यादा जो है वो पॉजिटिव नहीं रहता हूँ, because अगर आप देखते हो तो जो शेयर का प्राइस है, बहुत बारी मैं बता भी चुका हूँ, जो मेरा चैनल डेली देखते हो उनको पता भी होगा कि जो यहाँ पे शेयर की वैल्यू है सात रुपये से नौ रुपये के बीच में ही मूव करती है। अभी आठ पे चल रही है, अचानक से रैली आके नौ पे पहुंचेगा, फिर इसमें गिरावट हो जाएगी, फिर सात पे जाएगा। तो इसमें मुझे तो लगता नहीं है कि कोई बहुत बड़ा फ़ायदा होने वाला है। हाँ, अगर आपको कुछ अंदर की बातें पता हो या फिर आपको कोई रिसर्च के थ्रू बहुत सारी चीज़ें अगर सही लग रही हो तो डेफिनेटली आप बने रह सकते हो। मेरे अकॉर्डिंग तो इस पर्टिकुलर सेक्टर में और भी अच्छे शेयर्स जो है वो नज़र आते, बाकी टोटली आपकी कॉल नज़र आती है। तो वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।